Hello students, welcome to Brilliant Minds. I am Aarti, your math teacher. आज हम करेंगे अपनी एक्सरसाइज 14 E क्वेश्चन नंबर 6 से। लास्ट वीडियो में हमने already question number 1 to 5 complete कर लिया है और इस चैप्टर की बाकी सारी वीडियोस का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाके आपकी Class 7 ICSE की प्लेलिस्ट से मिल जाएगा। एंड आप सीधा यूट्यूब पे सर्च भी कर सकते हैं class 7 chapter simple linear equation Brilliant Minds, तो आपके पास आपकी सारी वीडियोस आ जाएंगी। एंड आई होप आपने बाकी सारी वीडियोस देखी हुई हैं। अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहेगी। और अगर आपने वो वीडियोस पहले नहीं देखी हैं सब चैप्टर की स्टार्टिंग वाली एक्सरसाइज की, तो सबसे पहले वो देख लीजिए, जिससे आपके बेसिक कंसेप्ट कि हमने Linear Equations को, जो Simple Linear Equations होती हैं उनको कैसे सोल्व करना है, स्टेटमेंट कैसे बनानी है, वो सारे के सारे कंसेप्ट आपको आ जाएंगे। चलिए करते हैं question number 6। The difference between two supplementary angles is 20 degree, find the angles. हमें सबसे पहले क्या करना है, हमें सप्लीमेंट्री एंगल्स क्या होते हैं, ऐसे दो एंगल जिनका सम होता है 180 डिग्री, तो हमें वो दोनों एंगल्स फाइंड करने हैं और हमें बताया है उन दोनों एंगल का डिफरेंस 20 डिग्री है। अब यहाँ पे हमें दो एंगल सपोज करने हैं। सबसे पहले हम क्या लेते हैं, let the one angle be. अब देखिए हमारे दो एंगल्स होंगे, एक बड़ा होगा एक छोटा होगा, हम ले लेते हैं let the larger angle is equal to x. अब आपको समझ भी आएगा ऐसा हमने क्यों किया। देखिए अब हमें फाइंड करना है इट्स सप्लीमेंट। तो सबसे पहले क्योंकि दो एंगल्स हैं जो सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं जिनका डिफरेंस है हमारे पास 20, तो अगर एक एंगल एक्स है उसको सप्लीमेंट क्या होगा, ध्यान से समझना है। देखिए एक्स मैंने ग्रेटर एंगल ले लिया, एक्स प्लस कोई अदर एंगल है जो हमें नहीं पता, उन दोनों का सम है 180 डिग्री, उनके सप्लीमेंट्री एंगल्स का सम क्या होता है 180 डिग्री। तो अगर एक एंगल हमारे पास एक्स है तो दूसरा एंगल, अगर ये एंगल फाइंड करना है तो कैसे आएगा, 180 में से एक्स को माइनस कर दें। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या होगा, देखिए दोनों का डिफरेंस, तो एक बिग एंगल होगा एक स्मॉल। हमें जब भी आप डिफरेंस फाइंड करते हैं तो आपको हमेशा बड़ा आगे रखना होता है, तो इसलिए मैंने इसको लार्जर एंगल सपोज कर लिया था। तो larger minus smaller angle is equal to 20 degree. दो एंगल्स हैं, एक एक्स है एक 80 माइनस एक्स है, दोनों का डिफरेंस कितना है 20 डिग्री। और जब भी आपके पास टू टर्म्स हो तो आपको पहले ब्रैकेट में रखना है, अगर बाहर माइनस है, माइनस प्लस माइनस, क्योंकि साइन चेंज होने होते हैं, माइनस माइनस प्लस। अब यहाँ पे देखिए x प्लस एक्स बन गया two x minus one eighty is equal to 20 degree, two x is equal to 20 plus one eighty, one eighty इधर माइनस है, इस साइड आके प्लस हो गया, हमारे पास आ गया 200। अब हमें x की वैल्यू निकालनी है तो 2 को हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आ गया 100। देखिए आपका एक एंगल आ गया 100 जो x था, दूसरा एंगल था हमारा 180 minus x that is 180 माइनस 100, तो हमारे पास आ गया 80 डिग्री। तो two angles are 100 and 80 degree. ये आ गया आपका answer. Question number 7, some articles are bought at rupees 16 each and some other articles are bought at rupees five, rupees five each. मतलब कुछ आर्टिकल्स के प्राइस वन आर्टिकल की 16 रुपीज़ और कुछ आर्ट-, ऐसे आर्टिकल बाय किए हैं जिन जो पर आर्टिकल 5 रुपीज़ के हैं। If the total number of articles bought is 54 and their total cost is rupees 600, number of article total दोनों टाइप्स के कितने लिए हैं 54 एंड टोटल कॉस्ट भी उनकी हमें बताई हुई है 600। Find the number of articles of each kind. अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में ध्यान से हमने समझना है कि आपके पास टू टाइप्स के आर्टिकल्स हैं, टाइप 1 एंड टाइप 2। देन अगर टोटल आर्टिकल सपोज मैंने फर्स्ट टाइप को ले लिया, ऐसे हम रख लिया, एक टाइप 1 है एक टाइप 2 है, तो number of article type 1 एक तरह के आर्टिकल्स कितने एक्स और सेकंड टाइप के आर्टिकल्स कितने होंगे। आपको टोटल आर्टिकल बताए हुए हैं 54, तो अगर हम 54 में से फर्स्ट टाइप वाले आर्टिकल्स माइनस करते हैं तो आ जाएंगे सेकंड टाइप के आर्टिकल। सेकंड टाइप के आर्टिकल कितने हैं 54 माइनस एक्स। अब यहाँ से ध्यान से देखना है, हमें क्या बताया था, cost of one article of type 1, one article की कॉस्ट कितनी बताई है, जो टाइप 1 है उसकी कॉस्ट है रुपीज़ 16 और हमारे पास ऐसे कितने आर्टिकल्स हैं, हमारे पास हैं एक्स आर्टिकल, तो cost of X articles, X number of articles of type 1। तो अगर देखिए वन आर्टिकल हमें ईच की कॉस्ट बताई थी 16, एक आर्टिकल अगर आपके पास 16 रुपीज़ का है तो एक्स आर्टिकल्स कितने के होंगे, 16 into X that is rupees sixteen X. ऐसे ही same cost of one article of type 2, type 2 का जो एक आर्टिकल है उसकी कॉस्ट है रुपीज़ 5। ऐसे ही जब हम कॉस्ट फाइंड करेंगे, कॉस्ट ऑफ कितने आर्टिकल्स हैं, 54 माइनस एक्स आर्टिकल्स, ये बस आपने ध्यान देना है। देखिए अब टाइप 2 के आपके पास कितने आर्टिकल्स हैं, इतने। एक जब टाइप 1 थी तो वन आर्टिकल 16 रुपीज़ का, एक्स आर्टिकल हो गए 16 एक्स के। अब टाइप 2 में एक आर्टिकल 5 रुपीज़ का, इतने आर्टिकल कितने हो जाएंगे, 5 इंटू 54 माइनस एक्स। इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारे पास, चाहे आप सीधा रहने दीजिए, बाद में क्वेश्चन में सॉल्व कर लेंगे जहाँ हम सीधा मल्टीप्लाई कर भी सकते हैं। तो यहाँ हमारे पास क्या आ गया, 5 इंटू एक्स फाइव एक्स। ये कौन सी कॉस्ट आ गई, सेकेंड टाइप के आर्टिकल्स की। अब आप देखिए आपको टोटल कॉस्ट कितनी दी हुई है, रुपीज़ सिक्स हंड्रेड। अब ध्यान से क्वेश्चन को समझना है। टोटल कॉस्ट है सिक्स हंड्रेड, वो कैसे बनेगी? ये टोटल कॉस्ट, ये कौन सी कॉस्ट है? ये कॉस्ट है टाइप वन आर्टिकल्स की। इस कॉस्ट में ऐड कर देते हैं cost of type two articles, जितने भी आर्टिकल्स हैं टोटल कॉस्ट उनकी। तो दोनों आर्टिकल्स के अगर टोटल कॉस्ट को ऐड कर देंगे तो आपके पास जो टोटल कॉस्ट उन्होंने ऑलरेडी नंबर्स में दी हुई है वो आ जाएगी। ये हमारी इक्वेशन की फॉर्म में है, ये नंबर की फॉर्म में है, दोनों इक्वल हैं। तो सिक्स एक्स में से फाइव एक्स गए, इलेवन एक्स, इक्वेशन बन गई हमारी। अब यहाँ पे इलेवन एक्स, सिक्स हंड्रेड में से हम टू सेवेंटी को कर देते हैं subtract. Eleven x is equal to six hundred में से ये माइनस हो गए तो आ गया थ्री थर्टी। अब यहाँ पे हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। थ्री थर्टी से हम इलेवन को डिवाइड कर देते हैं, इलेवन वन ज़ा इलेवन थ्री जीरो एज इट इज़। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी। इट मीन्स टाइप वन के कितने आर्टिकल्स हैं, थर्टी आर्टिकल्स। तो आप लिख सकते हैं number of articles of type one thirty and number of articles of type two. अब टाइप टू के कितने आर्टिकल्स हैं, fifty four minus x that is fifty four minus thirty, तो हमारा आंसर आ गया ट्वेंटी फोर। तो हमारे पास टू टाइप्स के आर्टिकल्स का नंबर आ गया। फर्स्ट टाइप के आर्टिकल्स हमारे पास थर्टी हैं और सेकंड टाइप के आर्टिकल्स हैं हमारे पास ट्वेंटी फोर। आई होप ये क्वेश्चन भी आप सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए करते हैं question number eight start. Find the lengths of the side of an isosceles triangle whose each of the equal sides is 2 centimeter less than twice the length of the third side. Given perimeter of isosceles triangle is 24 centimeter. अब देखिए जैसे हमारी आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होती है, जिसकी टू साइड्स क्या होती हैं सेम, और ये एक साइड होती है, जैसे सपोज अगर ये फोर है, ये फोर सेंटीमीटर है, तो ये फाइव थ्री कुछ भी हो सकती है, उसकी दो साइड सेम होती हैं। अब आप देखिए आपके क्वेश्चन में क्या कहा है कि find the length of the side of isosceles triangle whose each of the equal side, ये दोनों इक्वल साइड्स हैं, वो टू सेंटीमीटर लेस देन है twice the length of third side. तो पहले हमें थर्ड साइड सपोज करनी होगी, तो हम ले लेते हैं let the third side of isosceles triangle. अब देखिए जो हमारी थर्ड साइड है, आपने ये ध्यान देना है कि जो हमारी थर्ड साइड है ट्रायंगल की, उसी को हम सपोज करेंगे क्योंकि बाकी दो साइड्स इक्वल हैं और दोनों इसी के रिलेशन में हैं। तो थर्ड साइड एक्स हो गई हमारी, अगर ये एक्स है तो जो इक्वल साइड्स हैं, तो इक्वल साइड्स हमारी क्या होंगी, उन्होंने क्या बोला था, two centimetre less than Two centimetre less than twice the length of third side. Third side का ट्वाइस मतलब टू एक्स, इसमें से टू कम कर दें तो ये आ गया सेंटीमीटर्स में क्या हमारा इक्वल साइड, मतलब दोनों ये साइड और ये side, two x minus two, ये भी आ गई टू एक्स माइनस टू, दोनों की लेंथ। अब हमें अब हमें ट्रायंगल का पेरीमीटर ऑलरेडी दिया हुआ है। देन पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर होता है always sum of all sides. तो आपकी साइड कौन कौन सी हुई? Two x minus two plus कर देते हैं second side two x minus two again plus कर देते हैं एक्स। वह सब किसके इक्वल है? पेरीमीटर के। जो हमें क्वेश्चन में कितना दिया हुआ है? ट्वेंटी फोर। पेरीमीटर में कितना दिया है? ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर ऑलरेडी गिवन है। अब इसको हम कर लेते हैं two x plus two x plus one बन गया five x minus minus plus two plus two बन गया फोर, साइन आ जाएगा माइनस का, यहाँ पे आपके पास twenty four, five x is equal to twenty four, four यहाँ पे ऐड कर देना है, five x is twenty four plus four आ गया ट्वेंटी एट। अब एक्स की वैल्यू क्या आ गई? ट्वेंटी एट ओवर फाइव। अब ये देखिए ट्वेंटी एट फाइव के टेबल में ट्वेंटी एट तो जाएगा नहीं, तो हमारा क्या आंसर आ गया twenty eight over five centimetre. Fraction में आप चाहें तो डेसिमल में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। अब ये आ गई हमारी थर्ड साइड, हम लिख देते हैं यहाँ पे third side is equal to twenty eight over five centimetre. अब हमें करनी है इक्वल साइड्स फाइंड, जो दो साइड्स हैं, इक्वल साइड्स आर क्या होगी इनकी वैल्यू टू एक्स माइनस टू, तो two into twenty eight over five x की वैल्यू पुट कर देते हैं। अब यहाँ पे कटिंग तो हो नहीं रही, तो पहले कर लेते हैं इनको मल्टीप्लाई। इन दोनों को मल्टीप्लाई करके क्या आ जाएगा हमारे पास, टू एट ज़ा sixteen, fifty six over five minus two, नीचे वन एलसीएम ले लेते हैं, फाइव फिफ्टी सिक्स माइनस ये बन गया टेन, फिफ्टी सिक्स में से टेन गए फोर्टी सिक्स ओवर टेन। तो आपकी तीनों साइड क्या आ गई, इक्वल साइड है forty six over five centimetre, second side भी फोर्टी सिक्स ओवर फाइव, क्योंकि दोनों ही सेम है, और थर्ड साइड आ गई twenty eight over five centimetre. Question number nine, divide six hundred into two equal parts such that one fourth of the part of one part exceed one sixth of the other part by twenty. अब देखिए क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, सबसे पहले ले लेते हैं, उन्होंने बोला था दो पार्ट्स हैं, one part and other part, हमने ले लिया let the first part be x. अब हमें क्वेश्चन में क्या बोला, divide six hundred into two equal parts, हमें सिक्स हंड्रेड को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है, मीन्स दो पार्ट में बांट देना है। तो अगर एक एक्स है तो सेकंड पार्ट क्या होगा, सिक्स हंड्रेड माइनस एक्स। सपोज आपके पास सिक्स हंड्रेड रुपीज़ हैं और आपको दो बच्चों में डिवाइड करने हैं, दो बच्चों को देने हैं वो पैसे। अगर एक को टू हंड्रेड दे रहे हैं, दूसरों को कितने देंगे, six hundred minus two hundred that is four hundred. Then तो हमने सिक्स हंड्रेड में से फर्स्ट पार्ट माइनस कर लिया, ये तो हमने अपने टू पार्ट्स फाइंड कर लिए। अब हमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अपनी स्टेटमेंट कैसे बनानी है। अब क्वेश्चन में हमें गिवन है one fourth of one part, तो फर्स्ट पार्ट जो है उसका वन फोर्थ कर लेते हैं। One fourth of first part exceed कर रहा है किसको, one six of the other part, तो उसको हमने सेकंड पार्ट लिया था one six of other part. अब एक्सीड करने का मतलब क्या होता है कि वो उससे बड़ा है, ये पार्ट इस पार्ट से कितना बड़ा है, ये इससे है ट्वेंटी। तो अगर हम इन दोनों को माइनस कर ले, ध्यान से समझना है कंसेप्ट, ये वाला पार्ट इस पार्ट से ट्वेंटी बड़ा है, एक्सीड करता है, तो मैंने क्या कर दिया, फर्स्ट माइनस सेकंड आ गया ट्वेंटी। हम इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें फोर और सिक्स का एलसीएम लेना है, जो आपके पास आ जाएगा ट्वेल्व। देखिए फोर सिक्स दोनों पहले टू के टेबल में जा सकते हैं, टू टू ज़ा टू थ्री ज़ा, अगेन टू वन ज़ा टू थ्री ज़ा, एंड यहाँ पे भी थ्री आ गया, टू टू ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व लिख दिया हमने, एलसीएम आ गया हमारा, LCM is equal to twelve. तो ट्वेल्व को फोर से डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा थ्री, थ्री को वन से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री वन ज़ा थ्री एक्स, फिर ट्वेल्व को सिक्स से किया, ऊपर वन था, टू वन ज़ा टू। जो भी आपका एलसीएम के साथ डिनोमिनेटर को डिवाइड करके आता है वो नंबर को ऊपर न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना होता है। ये three x as it is, two six जा twelve, zero zero, minus minus plus two x जा टू एक्स। देन अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, three x plus two x दोनों बन गए five x minus twelve hundred and twelve इधर डिवाइड हो रहा है ना, पूरी टर्म के साथ जब डिवाइड हो फिर उधर लेके जा सकते हैं, तो उधर जाके इसको हमने कर दिया multiply, five x minus twelve hundred is equal to twelve two ज़ा twenty four, zero as it is, five x is equal to two forty plus twelve hundred, five x is equal to हमारे पास इसको ऐड करके आ गया फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी। अब आपको चाहिए एक्स की वैल्यू, तो सबसे पहले हम फाइव से क्या कर देते हैं डिवाइड, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फोर बच गए फोर्टी फोर, फाइव एट ज़ा फोर्टी, अगेन फोर आ गए, तो ये बन गया फोर्टी, फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो हमारा आंसर आ गया x is equal to two eighty eight. ये आ गया आपका फर्स्ट पार्ट। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं first part is equal to two eighty eight, second part is equal to, कैसे आएगा, सेकंड पार्ट था सिक्स हंड्रेड माइनस एक्स, तो हमें क्या करना है सिक्स हंड्रेड में से टू एटी एट को सब्ट्रैक्ट कर देना है, सब्ट्रैक्ट करके हमारे पास आ गया थ्री हंड्रेड ट्वेल्व। ये आ गया हमारे सेकंड पार्ट का भी आंसर।
Question number 10, solve for x. हमारे पास दो पार्ट्स हैं, इनको हमने सिंप्लीफाई करना और एक्स की वैल्यू को फाइंड करना है। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 का पार्ट 1। यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। तो ये फ्रैक्शन फॉर्म में ना हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, जैसे 4 एंड 6 का पहले एलसीएम लेते हैं, 4 और 6 का एलसीएम ले लेंगे, आपके पास आ जाएगा 12। 12 को 4 से डिवाइड कर देना है, 3, 3 को 3 से मल्टीप्लाई कर दिया 9। बाद में अंदर वाले नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, पहले बाहर वाले नंबर से कर लेंगे। तो 12 को 6 से किया 2, 2 5 ज़ा 10। ऐसे आपका सम इजी हो जाएगा, आपको कैलकुलेशन में कहीं भी गलती नहीं लगेगी। तो नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, टेन सेवन ज़ा सेवेंटी, माइनस माइनस प्लस, टेन फाइव ज़ा फिफ्टी। अब आपको क्या करना है, सिंपली देखिए seven x over three as it is, यहाँ पे एटीन एक्स और फिफ्टी दोनों को कर लेते हैं ऐड, हमारे पास आ गया sixty eight x minus minus plus, इनको भी कर देते हैं प्लस, तो हमारा आ गया 115। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करते हैं, 12 इस साइड क्या हो रहा है डिवाइड, इधर जाके कर देंगे 12 को मल्टीप्लाई, थ्री वन ज़ा थ्री फोर ज़ा sixty eight x minus one hundred fifteen is equal to seven x into four, sixty eight x minus one hundred fifteen, seven four ज़ा twenty eight, sixty eight x twenty eight आके इस साइड माइनस हो जाएगा, एक्स है लाइक टर्म, और 115 को हम उस साइड ले गए, वो हो गया पॉजिटिव। इन दोनों को माइनस कर देते हैं, हमारे पास आ गया forty x, one hundred fifteen, x is equal to one hundred fifteen over forty, दोनों 5 के टेबल में जा सकते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव एट ज़ा, आगे कटिंग नहीं होती। हमारा आंसर क्या आ गया 23 ओवर एट। पार्ट 2 देखिए सेम इसमें भी हमारे पास, अब यहाँ पे और थोड़ी सी फ्रैक्शन को ज़्यादा सिंप्लीफाई करना होगा। कैसे, देखिए ये तो एज इट इज़ लिख देते हैं पहले। अब ये जो ब्रैकेट है ना, ब्रैकेट के अंदर ये नंबर और ये अपने आप से अलग से फ्रैक्शन, तो पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले इसके नीचे कुछ नहीं है तो हम लगा लेते हैं 1, 1 और 2 का एलसीएम ले लेंगे, आ जाएगा 2। अब हमें क्या करना है, 2 को 1 से डिवाइड, आंसर आ गया 2, 2 टू ज़ा फोर। अब यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग आपने देखनी है, और बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे मिस्टेक करते हैं। देखिए 2 को 2 से डिवाइड करेंगे 1 ही आएगा, बच्चों को लगना है कि 1 ही आ रहा है तो ऊपर वाला नंबर एज इट इज़ लिख देते हैं, नहीं बाहर है माइनस, तो ये नंबर रखना होता है ब्रैकेट में, क्योंकि आपका साइन चेंज होना होता है जब भी बाहर माइनस है। तो आप अपनी समझ के लिए, अपनी प्रैक्टिस के लिए यहाँ लिख सकते हैं कि 2 को 2 से डिवाइड करके आ गया 1।
अब यहाँ पे कुछ नहीं है, अगेन नीचे वन लगा लेते हैं। अब यहाँ पे आ गया three by four seven x minus one, और यहाँ पे पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं, फोर एक्स वन वन ज़ा तो वन ही होगा, माइनस माइनस प्लस। देखिए इस स्टेप के लिए मैंने आपको यहाँ पे ये लिखवाया था। अगर आप यहाँ पे टू को टू से डिवाइड करके वन ना लिखते तो आपने क्या करना, सीधा इसको लिख देना था और साइन भी चेंज नहीं करना था। यहाँ पे साइन भी चेंज होना होता है। तो अब इस स्टेप में हम क्या करेंगे, सबसे पहले फोर एक्स में वन एक्स ऐड कर देंगे, बन गया five x minus one over two. तो x over one plus three over two. अब यहाँ पे फोर एंड टू का हम ले लेते हैं एलसीएम। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, फोर और टू का एलसीएम ले लिया फोर, फोर को फोर से डिवाइड करेंगे तो वन ही आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, फोर को टू से डिवाइड कर दिया तो आ गया टू, टू इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा तो देन थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री वन ज़ा थ्री, टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, माइनस माइनस प्लस। अब twenty one x minus ten x minus three plus two, हमने लाइक टर्म्स को एक साथ यहाँ पे लिख लिया है। अब इसको कर देते हैं सॉल्व यहाँ पे। अब देखिए क्या आ जाएगा आपके पास, प्लस माइनस माइनस ट्वेंटी वन में से टेन गए eleven x, plus minus minus three में से टू गए वन, और साइन नेगेटिव आएगा बड़े डिजिट का। अब यहाँ पे चलिए सबसे पहले हम इसको सॉल्व कर देते हैं, eleven x minus one, two x plus three divided by two. अब फोर इधर क्या हो रहा है डिवाइड, इस साइड जाके हो गया मल्टीप्लाई, टू वन ज़ा टू टू ज़ा eleven x minus one, two two ज़ा फोर एक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, क्योंकि टू इन दोनों के साथ ही मल्टीप्लाई हो रहा है तो हमने सॉल्व कर दिया, two into two four, two three ज़ा सिक्स, eleven x, four x इस साइड आके कर दिया सब्ट्रैक्ट हमने, और यहाँ पे सिक्स वन जाके कर दिया प्लस, इलेवन में से फोर गए सेवन एक्स, और यहाँ पे प्लस करके सेवन आ गया। एक्स की वैल्यू कैसे आ जाएगी सेवन डिवाइडेड बाय सेवन, तो हमारा आंसर आ गया x is equal to one. अब देखिए हमारा आंसर आ गया लास्ट क्वेश्चन का x is equal to one. अब इस क्वेश्चन के साथ साथ हमने अपनी एक्सरसाइज 14 ई अच्छे से कंप्लीट कर ली है, और 14 ई के साथ साथ पूरा चैप्टर हमारा 14 Simple Linear Equation भी कंप्लीट हो गया है। आई होप अब सारे स्टूडेंट्स को अच्छे से चैप्टर क्लियर भी हो गया होगा। इनकेस कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share, subscribe and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोज़ के भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहेगी। Thank you for watching.